उद्योगपति मुकेश अंबानी के घर के बाहर से बरामद विस्फोटक से भरी स्कॉर्पियो के कथित मालिक मनसुख हिरेन की मौत के मामले में हर दिन नए खुलासे हो रहे हैं। मुंबई की एंटी टेररिज्म स्क्वाड यानी एटीएस ने इस गुत्थी को सुलझा लेने का दावा किया है। उसका कहना है कि मनसुख हिरेन की हत्या में कुल चार लोगों के शामिल होने के साक्ष्य मिले हैं। इनमें से तीन गिरफ्तार किए जा चुके हैं। बताया जा रहा है कि ये खुलासा बुधवार को ठाणे कोर्ट के आदेश के बाद एनआईए को सौंपी रिपोर्ट में हुआ है। पड़ताल के दौरान एटीएस को यह भी पता चला है कि मनसुख को क्लोरोफॉर्म सुंघाकर बेहोश किया गया था और फिर आराम से उसकी सांस को रोककर उसकी हत्या की गई। हत्या के समय सचिन वझे भी मौके पर मौजूद था। एटीएस को उसकी मोबाइल लोकेशन से इसके पुख्ता सबूत मिले हैं। सूत्रों की माने तो मनसुख के चेहरे पर बंधे पाँच रुमालों में क्लोरोफॉर्म डाला गया था और माना जा रहा है कि सांस रोकने के बाद आरोपी कोई चांस नहीं लेना चाहते थे, इसलिए उन्होंने रुमाल को मनसुख के चेहरे पर बांधकर पानी में फेंका था। हालाँकि चेहरे पर बंधे रुमालों को देखकर यह अंदेशा लगाया जा रहा था कि मनसुख की हत्या हुई है और उन्होंने सुसाइड नहीं किया है। सचिन वझे ने ही मनसुख को तावड़े नाम से व्हाट्सएप पर कॉल करके बुलाया था। दोनों की बातें मनसुख की पत्नी विमला ने सुनी थी। मनसुख की हत्या रात 10 बजे के आसपास हुई है। उसके बाद सचिन मुंबई आया और लगभग रात ग्यारह बजकर अड़तालीस मिनट पर डोंगरी के टिप्सी बार में रेड का नाटक किया था। जब मनसुख की हत्या की गई तो वझे एक ऑडी कार में बैठकर सब कुछ देख रहा था। सीडीआर रिपोर्ट के मुताबिक सचिन वझे ने हत्या वाली रात को एक भी फोन कॉल नहीं किया था और न ही उसको किसी का फोन आया था। माना जा रहा है कि वह लगातार व्हाट्सएप कॉल से लोगों से बात कर रहा था। सचिन वझे ने डोंगरी इलाके में टिप्सी बार में रेड का नाटक किया ताकि अगर मनसुख हिरेन की हत्या के मामले की कोई जांच भी हो तो वो जांच की दिशा से ये कहकर भटका सके कि वह तो उस रात मुंबई के डोंगरी इलाके में ही था। टिप्सी बार के सीसीटीवी फुटेज से भी इस बात का खुलासा हुआ है कि रेड के समय सचिन वझे मौजूद था। ठाणे के घोड़बंदर से आने के बाद सचिन वझे पहले मुंबई पुलिस हेडक्वार्टर गया और फिर इसके बाद सीआईयू के अपने ऑफिस गया और फिर अपने मोबाइल को चार्जिंग पर लगा दिया ताकि उसका लोकेशन कमिश्नर ऑफिस ही दिखे। सचिन वझे ने एटीएस को बयान देते हुए कहा था कि 4 मार्च को वह पूरे दिन मुंबई पुलिस हेडक्वार्टर के सीआईयू ऑफिस में था, लेकिन मोबाइल की लोकेशन के मुताबिक वह दोपहर में बारह बजकर अड़तालीस मिनट पर चेंबूर के एमएमआरडीए कॉलोनी में था। मनसुख के पास एक मोबाइल था जिसमें दो सिम कार्ड का इस्तेमाल करता था। एटीएस ने उन दोनों नंबर के सीडीआर निकाले तो पता चला कि उनमें से एक नंबर पर मनसुख को आखिरी फोन कॉल रात आठ बजकर बत्तीस मिनट पर उनकी पत्नी का आया था।
और फिर दूसरे नंबर पर दस बजकर दस मिनट पर चार मैसेज आए थे। इस दौरान फोन की लोकेशन वसई का मालजीपाड़ा थी। इस मामले में गिरफ्तार विनायक शिंदे ने बताया कि वो वजह से बात करने के लिए फर्जी दस्तावेज पर खरीदे सिम कार्ड का इस्तेमाल करता था, जिसे उसने क्रिकेट बुकी नरेश गौर के माध्यम से गुजरात से मंगवाया था। उद्योगपति मुकेश अंबानी को धमकी भरा पत्र कुछ सचिन वझे ने लिखा था। यह खुलासा मनसुख केस में गिरफ्तार हुए विनायक शिंदे के घर काम करने वाले पेंटर ने किया है। वझे ने अपनी साजिश में मनसुख को शामिल किया था। इसके सबूत एटीएस और एनआईए को मिले हैं, लेकिन जब तक एटीएस सचिन वझे से पूछताछ नहीं कर लेती तब तक वह इस बात की पुष्टि नहीं कर सकती। ये भी साफ नहीं है कि मनसुख डर या फिर अपनी मर्जी से वझे के साथ मिला था। फिलहाल दोनों के बीच संपर्क के डिजिटल एविडेंस एटीएस को मिले हैं। एटीएस ने मनसुख हिरेन की मौत के मामले में अज्ञात लोगों के खिलाफ आईपीसी की धारा 302 यानी हत्या, धारा 201 यानी साक्ष्य मिटाने, धारा 120 बी यानी आपराधिक षड्यंत्र और धारा 34 यानी साझा मंशा के तहत अपराध करने में मामला दर्ज किया है।
ब्रेकिंग न्यूज रास बसेरा आपके लिए लेकर आए हैं खास मौका, वो भी हरियाणा सरकार की अफोर्डेबल हाउसिंग योजना के साथ, जिसके तहत आपको मिलेगी छह लाख रुपए तक की सुविधाओं के रूप में सब्सिडी, जैसे कि free parking, EDC, IDC free, club charges free और मेंटेनेंस फ्री और कोई हिडन चार्जेस भी नहीं।
तो आज ही बिना देर किए अपने सपनों का घर बुक करें।